Baba health में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे चक्कर जो आ जाता है, चक्कर का जो घरेलू उपचार कैसे किया जाए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके अपना प्यार दें। आज हम आपको बताएंगे चक्कर आता है तो उसका घरेलू उपचार क्या किया जाए। शुरू शुरू में चक्कर आने के लक्षण हम बता देते हैं आपको, चक्कर आने के लक्षण क्या हैं। सिर घूमने लगता है और वातावरण जब दूषित रहता है, जिसकी वजह से मनुष्य कमज़ोर पड़ जाता है और वहाँ पे उनको चक्कर आने लगते हैं। वह खड़ा भी नहीं हो पाता है और जो है कहीं भी थोड़ा टाइम खड़ा होगा तो उसके सामने अंधेरा छा जाएगा और जो धरती है धीरे धीरे घूमती हुई नज़र आएगी। और जब ऐसा होगा तो उसके बाद उस व्यक्ति के जो है चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। तो आज हम आपको जो बता रहे हैं, चक्कर आना मस्तिष्क जो कमजोरी होती है, मस्तिष्क कमजोरी के कारण रक्तचाप कमी हो जाती है मस्तिष्क में, इसकी वजह से जो है अक्सर चक्कर आने लगते हैं। तो जो है आज हम बताएंगे आपको इससे बचा कैसे जाए। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले हम आपको कई उपाय बताएंगे, जो आपको अच्छा लगे उसका प्रयोग कीजिए और इसका लाभ उठाएं। बादाम, पिस्ता और इलायची, आपको लेना क्या है, बादाम, पिस्ता और इलायची, ये तीनों को कुचल के मिला के खाने से चक्कर जो है आना बंद हो जाता है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दो बादाम, चार दाने पिस्ते तथा दो दाना सफ़ेद इलायची, सबको आधा किलो दूध में मिलाकर पिएं। तो ये जो है पिएंगे तो इससे भी जो है आपका चक्कर आना बंद हो जाएगा। और मैं बता देना चाहता हूँ, सौंठ और घी, दस ग्राम पीसी सौंठ को घी में मिलाकर सेवन करें, इससे भी जो है चक्कर आने बंद हो जाते हैं। पानी मुनक्का और शहद, पानी मुनक्का और शहद, धूप में थोड़ा सा पानी रखकर उसमें दस पंद्रह मुनक्के डाल दें। तीन चार घंटे में पानी गर्म हो जाए, मुनक्के की पकौड़ी बना बन जाए और जब ऐसा हो जाए तो थोड़ा शहद डालकर पी जाएं और उसमें आपको राहत मिलेगा। हल्दी और पानी, जब आपको चक्कर आता है तो आपको करना क्या, पिसी हुई हल्दी पानी में मिला के माथे पर इसका लेप करें तो मस्तिष्क जो है दर्द जो है चक्कर आना जो है बंद हो जाता है। और पानी और नींबू, हम बता देना चाहते हैं आपको, पानी और नींबू, यदि पेट में अधिक गैस वायु बनने के कारण सिर में चक्कर आ रहा है, गुनगुने पानी में आधा नींबू तथा एक चुटकी सोडा डालकर उसको पी जाएं, चक्कर आने जो है बंद हो जाते हैं। और मैं जो है और भी विधि आपको बता देना चाहता हूँ। सौंफ, सौंफ, खांड और पानी। 10 ग्राम सौंफ का चूर्ण 25 ग्राम खांड में मिलाकर रख दें। इसमें दो चम्मच चूर्ण खाकर पानी पी लें, तो इससे भी आपके जो चक्कर आ रहे हैं, चक्कर आना बंद हो जाते हैं। मुनक्का और नमक, मुनक्के को कुछ दाने तावे पर भून कर उसको नमक मिलाकर चबाकर कुछ दिन ऐसे ही खाएं, आपके जो चक्कर आ रहे हैं आपके चक्कर आना बंद हो जाते हैं। और तुलसी, तुलसी, काली मिर्च और जौ, इन तीनों को जो है बराबर बना लें। एक।